नमस्कार, स्वागत है आपका Study IAS के विशेष प्रोग्राम न्यूज इन फोकस में। अपने इस प्रोग्राम में हम आपको देश विदेश से जुड़े मुद्दों के बारे में जानकारी देंगे जो आईएएस पीसीएस की परीक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण है। आज हम अपने इस विशेष प्रोग्राम में बात करेंगे भारत और चीन के बीच पिछले एक महीने से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर चल रहे विवाद पर। ये पहली बार नहीं है कि जब दोनों देशों के बीच सीमा संबंधी विवाद उपजा है। इससे पहले भी दोनों देशों के बीच सीमा पर टकराव की स्थिति बनती रही है, लेकिन इसके पीछे क्या कारण है, वर्तमान में इसे कैसे देखा जाएगा, आज हम यही जानने की कोशिश करेंगे। भारत और चीन के बीच बॉर्डर की लंबाई 3488 किलोमीटर है। इस पर स्थित भारतीय राज्य जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश हैं। वर्तमान में जो विवाद उत्पन्न हुआ है वो जम्मू कश्मीर के लद्दाख रीजन में है, जहां पर चीन की सेना को पैंगोंग लेक में बोटिंग करते देखा गया। उसके बाद गलवान घाटी में चीनी सैनिक दिखाई दिए। जम्मू कश्मीर राज्य की चीन से लगी हुई सीमा रेखा को LAC यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहा जाता है। ये रेखा उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद अस्तित्व में आई, जब दोनों देशों के बीच युद्ध खत्म हुआ। पैंगोंग लेक भारत और चीन के बॉर्डर पर स्थित है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल lake को बीच से विभाजित भी करती है। इसके अनुसार 40% फीसदी लेक पर भारत का कब्जा है और 60% फीसदी हिस्सा चीन के नियंत्रण में आता है। मई के महीने में चीनी बोट पैंगोंग लेक में दिखाई दी थी। लेक के दूसरी ओर चीनी सेना के कैंप भी लगाए जाने की जानकारी मिली, लेकिन इसके कुछ समय बाद ही गालवान घाटी में भी चीनी सैनिकों को देखा गया। मीडिया रिपोर्टों के अनुसार गालवान घाटी में LAC के बिल्कुल पास तक चीनी सैनिकों की गतिविधियां भी देखी गईं। उन्होंने इस प्रतिबंधित क्षेत्र में प्रवेश किया, जिससे कि किसी भी गतिविधि की अनुमति किसी को नहीं थी वहां पर। लेकिन सैटेलाइट से मिले फोटो से यह पता चलता है कि China LAC के दूसरी तरफ अपने भूभाग में आर्मी कैंप स्थापित कर रहा है। वहां पर ट्रकों की आवाजाही भी दिखाई दे रही है। इस सिचुएशन को देखते हुए अब भारतीय सेना ने भी अपनी गतिविधियों को LAC के पास बढ़ा दिया। जब सिचुएशन का पता भारतीय सेना को चला तो वो सतर्क हो गई। चीनी हेलीकॉप्टर जब इस क्षेत्र में दिखाई दिए तो भारतीय सुखोई विमानों ने भी अपने वायु क्षेत्र में उड़ान भरी है। भारत और चीन के बीच इस तरह के सीमा विवाद बॉर्डर पर कई जगह पाए जाते हैं, लेकिन भारत और चीन बॉर्डर पर 23 सेंसिटिव जोन भी हैं। इन क्षेत्रों में प्रतिवर्ष औसतन 300 सीमा उल्लंघन चीनी सेना द्वारा किए जाते हैं। ये सेंसिटिव जोन लद्दाख में डेमचोक, ट्रिग हाइट्स, दुमचुल, पेंगोंग लेक है, जबकि हिमाचल प्रदेश में कैरिक और शिपकिला पास, उत्तराखंड में बाराहोती और पुलान सुंदरा, अरुणाचल में नामचा चू, सुमदोरांगचू, असफिला, लोंगदू, दीशु, दिबांग वैली के fish tail one and two हैं। साथ ही सिक्किम सीमा से लगा हुआ डोकलाम क्षेत्र भी है। वहां बॉर्डर पर इन सेंसिटिव एरिया में आए दिन चीन द्वारा घुसपैठ किए जाने का मुख्य कारण यह भी देखा गया कि यहां पर LAC को क्लैरिफाई ही नहीं किया गया, जिस कारण कई बार दोनों सेनाओं के बीच आपसी झड़प होती है। हालांकि भारत ने चीन से बॉर्डर के मैप शेयर करने के लिए कई बार कहा है, लेकिन चीन ऐसा नहीं करना चाहता। इसके पीछे उसकी मंशा यही हो सकती है कि वो इन तरीकों से हमेशा भारत को सीमा विवाद में उलझाए रखना चाहता है। वर्तमान में चीन कोरोना वायरस के कारण वैश्विक रूप से अपने आप को कमजोर पा रहा है, लेकिन ऐसी स्थिति में वो सीमा पर ऐसे विवादों को जन्म देकर भारत का ध्यान अब कोविड 19 से हटाकर सीमा पर लगा देना चाहता है, जिससे कि उसको कोविड 19 का दोषी ना ठहराया जा सके। भारत एक शक्तिशाली और 21वीं सदी का उभरता हुआ देश है। किसी भी मुद्दे पर भारत की राय अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसीलिए चीन ये नहीं चाहता कि भारत चीन को कोरोना के लिए दोषी ठहराए, क्योंकि यदि अगर ऐसा हो जाता है तो पूरे एशिया में चीन की नीतियां प्रभावित होंगी। वैश्विक परिदृश्य में भी उसको हार का सामना करना होगा। आज के लिए इतना ही, लेकिन आईएएस पीसीएस की परीक्षा से जुड़ी हर अपडेट के लिए जुड़े रहिए हमारे यूट्यूब चैनल से।